गोल आपका, ड्रीम हमारा, welcome to electrical Mela. Welcome students, इस वीडियो लेक्चर में हम CRO के बारे में पूरा टॉपिक डिस्कस करेंगे, Cathode Ray Oscilloscope के बारे में। इसके बारे में आप लोगों का प्रीवियस लेबोरेटरी एक्सपीरियंस भी होगा, आप लोगों ने अपने कॉलेजेस में एक्सपेरिमेंट्स भी किए होंगे और कुछ कंट्रोल्स उसमें देखे होंगे आप लोगों ने, ठीक है। जैसा कि अगर जिन्होंने नहीं देखा है उनके लिए मैं बता दूं, आपके घरों में जो पहले टीवी होता था सीआरटी वाला, बहुत बड़े साइज का टीवी होता था जिसमें उसके पीछे का हिस्सा बहुत लंबा होता था, वो एक सीआरटी टाइप का होता था, है ना, सीआरटी मॉडल होता था। मैं आपको वो दिखा देता हूँ। इस तरह का आपके घरों में टीवी होगा, ठीक है। तो इसी के बारे में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं और ये आपके यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम में जो सब्जेक्ट है मेज़रमेंट का, उसके चैप्टर नाइन का सिलेबस है, ठीक है। चैप्टर नाइन टेन मार्क्स का आता ही है और फेवरेट क्वेश्चन है उसका सीआरटी क्या है, सीआरटी को एक्सप्लेन करिए, और साथ में CRO के ब्लॉक डायग्राम के बारे में भी पूछा जाता है। तो ये जो चैप्टर है आपका टेन मार्क्स का आ जाएगा। साथ में जो एसएससी जेई की कोचिंग कर रहे हैं या इसके लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि four to five question, four to five question हो सकते हैं अभी आने वाले एग्ज़ाम में इसी टॉपिक के ऊपर, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस टॉपिक को मैं एक वीडियो में ख़त्म नहीं कर रहा हूँ, इसके लिए मैं दो वीडियो बनाया हूँ। अभी जो हम वीडियो देखने वाले हैं इसमें मैंने बेसिक कंस्ट्रक्शन को बताया है और थोड़ा सा वर्किंग को इंट्रोड्यूस किया है। बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं गया हूँ, लेकिन फिर भी बहुत कुछ कवर कर दिया है मैंने। तो हम इस वीडियो में ये तीन पॉइंट को कवर करेंगे और इसके बाद वाले वीडियो में इन चार पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। Cathode Ray Oscilloscope का इंट्रोडक्शन, कैथोड रे ट्यूब और उसके बेसिक सर्किट, है ना, या फिर उसका ब्लॉक डायग्राम है CRO का, उसको देखेंगे। उसके बाद वाले वीडियो में हम मेज़रमेंट्स के बारे में देखेंगे कि इस CRO का यूज़ करके हम वोल्टेज का मेज़रमेंट कैसे करेंगे, करंट का कैसे करते हैं, फेज़ डिफरेंस का कैसे करेंगे दो वेवफॉर्म्स के बीच में, और फ्रीक्वेंसी का मेज़रमेंट कैसे करते हैं, ये हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसके इंट्रो में बता देता हूँ कि इसका यूज़ क्यों किया जाता है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, बेसिकली ये जो CRO है ये आपका वोल्टेज का मेज़रमेंट करता है। किसका मेज़रमेंट करता है? वोल्टेज का, ठीक है। लेकिन कुछ ट्रांसड्यूसर के यूज़ करके, कुछ ट्रांसड्यूसर्स का यूज़ करके हम इस वोल्टेज को मेज़र करने के बाद इसी वोल्टेज को हम करस्पॉन्डिंग करंट में, करस्पॉन्डिंग प्रेशर में और करस्पॉन्डिंग अदर फिजिकल क्वांटिटीज़ में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो बाय यूजिंग और with the help of transducer we can convert the measured voltage by CRO to the physical quantity measurement, और we can we can display the waveforms of those quantities. So this will be your CRO screen, मतलब ये आपके CRO का स्क्रीन है। इस स्क्रीन पर हम देख सकते हैं, अभी तो एक क्लॉक बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे इस तरह के का वेव फॉर्म भी हम विजुअलाइज करते हैं। जैसे कि हमारे पास कोई एसी वोल्टेज है या एसी करंट है, उसके वेव फॉर्म को हमको विजुअलाइज करना है, देखना है और उसको एनालाइज करना है, उसके पैरामीटर समझने हैं, उसकी कुछ वैल्यूज़ हैं अलग-अलग, R M S value, peak to peak value, frequency, time period, ये सब हमको देखना है, निकालना है। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, CRO का यूज़ कर सकते हैं। तो मेनली ये विजुअलाइजेशन के लिए यूज़ होता है, जिससे हम वेव फॉर्म्स को स्टडी कर पाएँ, उनको देख पाएँ, जिससे हम बहुत सारे दूसरे काम जो होते हैं क्वालिटी इंप्रूवमेंट के वो कर पाते हैं। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो होता है टाइम बेस सिग्नल होता है। टाइम बेस सिग्नल होता है हॉरिजॉन्टल इनपुट वोल्टेज, ठीक है। ये क्या देता है, हॉरिजॉन्टल इनपुट वोल्टेज देता है, जो कि एक रैंप की तरह होता है। किसकी तरह होता है, रैंप सिग्नल की तरह होता है। इस तरीके से रैंप सिग्नल इसमें बनता है। ये कुछ इस तरीके का होता है कि इस टाइम से इस टाइम तक कैपेसिटर चार्ज होता है, फिर वोल्टेज को हटा कर दे, हम क्या करते हैं, एक आरसी सर्किट ले लेते हैं पहले। ये सी है और ये अपना आर सर्किट है। अब इसको एक स्विच से कनेक्ट कर देते हैं एक वोल्टेज सोर्स के थ्रू, ठीक है। एक वोल्टेज सोर्स लगा दिया। अब पहले सी को क्या करेंगे, चार्ज करेंगे, ठीक है, यहाँ इस पॉइंट तक, ठीक, इस पॉइंट तक चार्ज करेंगे। उसके बाद इसको हटा करके इसको क्या कर देंगे, आर के थ्रू शॉर्ट कर देंगे, तो वो डिस्चार्ज होने लगेगा। तो यहाँ पे वोल्टेज हम लोग ले लेते हैं और ये वोल्टेज हमारा ये टाइम बेस बनता है, ठीक है। मतलब मैं टाइम बेस मतलब क्या है कि उसको समझा देता हूँ आपको क्या होता है उसका मीनिंग। देखिए, जैसे ये आपके CRO में इस तरह का लुमिनस स्पॉट हमको नज़र आया, दिखा। तो इस लुमिनस स्पॉट जो बना है, ये येलो कलर का जो ये सिग्नल बन रहा है यहाँ पर, ठीक है, ये क्या बता रहा है, एक्चुअल वोल्टेज बता रहा है जिसको हम मेज़र कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये लुमिनस स्पॉट का जो अप और डाउन है, जैसे कि ये ऊपर गया, अप गया, फिर यहाँ से डाउन आया, ठीक है, ये इसका इनपुट वोल्टेज है, that is the measured voltage, ठीक है। लेकिन जो लुमिनस स्पॉट बन रहा है ये वाला, ये डिफ्लेक्शन नहीं देता। ये क्या होता है, इस तरीके से एक सिंपल एक लाइन में होता है इस तरीके से। तो ये क्या होता है, हमारा टाइम बेस होता है, ठीक है। टाइम बेस में कुछ हम लोग एटेन्यूएटर यूज़ करते हैं जो कि इसकी जो वैल्यूज़ है उसको ज़्यादा नहीं बढ़ने देता, ठीक है। ये क्या है, टाइम बेस हो गया रेड वाला। और जब ये जो फ्लक्चुएशंस आ रहे हैं, जो अप और डाउन आ रहे हैं, अप्स और डाउन्स आ रहे हैं, ये क्या है, ये किसके कारण आते हैं, ये इनपुट वोल्टेज के कारण आते हैं, जिनको हमको मेज़र करना है। ये बात समझ में आ रही है। अब देखो ये जो लुमिनस स्पॉट है हमारे पास, ये लुमिनस स्पॉट एक्चुअल में है क्या, ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, हाई वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन्स है जिनमें काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। जब वो स्क्रीन से टकराते हैं तो एक ब्राइट स्पॉट क्रिएट करते हैं, तो वही ब्राइट स्पॉट आपको यहाँ पे दिख रहा है। और ये जो बीम है ये डिफ्लेक्टेड है, किधर से किधर, लेफ्ट टू राइट, ऐसा डिफ्लेक्टेड है। और क्योंकि हमारा टाइम बेस्ड सर्किट क्या होता है, पीरियोडिक होता है, कंटिन्यूअस होता है, मतलब रिपीट होता रहता है, ठीक है, जिसके कारण इस तरीके से हमको मूव होता हुआ वेव फॉर्म यहाँ पे स्क्रीन पर मिलता रहता है। कुछ ऐसे कंसेप्ट्स हैं जो आपको पहले से क्लियर होंगे, थोड़ा सा आपको एफर्ट डालना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे जो टाइम बेस मैंने बताया, ये टाइम बेस क्या होता है, एक रैंप सिग्नल होता है, ठीक है। तो ये भी एसएससी के एग्ज़ाम का एक क्वेश्चन बन सकता है, तो ये भी आप इंपॉर्टेंट नोट कर लीजिए। इस तरीके से हमारा ये सीआरटी दिखता है, ठीक है, ये पूरा सीआरटी है, इसके अंदर के पार्ट्स को अभी हम लोग पढ़ेंगे। तो ये जो सीआरटी है ये CRO का मेन फंक्शनल पार्ट होता है, क्योंकि यही उसका ब्रेन होता है सीआरटी का। बाकी सारी जो सर्किटरी होती है वो अदर फंक्शनैलिटीज़ ऑफर करती है, ठीक है, मेज़रमेंट में। लेकिन ये जो सीआरटी है ये मेन है। तो आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम में दो क्वेश्चन आ सकता है, एक तो सीआरटी से रिलेटेड आएगा और या या तो CRO से आ जाएगा। तो हम लोग सीआरटी के बारे में पहले देख लेते हैं, सबसे मेन कंपोनेंट है। तो देखो ये जो सीआरटी है ये पाँच पॉइंट है इसमें इंपॉर्टेंट, ये पाँच मेन पार्ट्स हैं। पहला है आपका इलेक्ट्रॉन गन असेंबली, फिर है डिफ्लेक्शन प्लेट असेंबली, फिर fluorescent screen, glass envelope and then base, ठीक है। इनको हम अलग-अलग यहाँ पे देखने वाले हैं। सबसे पहले हमको ये समझना होगा कि जो लुमिनस स्पॉट है वो क्रिएट क्यों होता है। यहाँ पे देखिए एक ग्रीन पॉइंट से मैं बताया हूँ एक लुमिनस स्पॉट को। ये क्यों क्रिएट हो रहा है भाई? ये क्रिएट हो रहा है इलेक्ट्रॉन बीम के, हाई वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन बीम के इस स्क्रीन से टकराने के कारण। अब स्क्रीन में क्या है? फॉस्फर ब्रॉन्ज की कोटिंग है। क्या है? फॉस्फर ब्रॉन्ज, फॉस्फर ब्रॉन्ज की कोटिंग है। अब इस फॉस्फर ब्रॉन्ज की कोटिंग से, ठीक है, क्या होता है कि जब इस फॉस्फर ब्रॉन्ज की कोटिंग में जो कि स्क्रीन में है वहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन बीम स्ट्राइक करता है या बम्बार्ड करता है, तो उस टाइम पर जो इलेक्ट्रॉन है अगर उसमें काइनेटिक एनर्जी है, मतलब उसकी जो वेलोसिटी बहुत हाई है जिसके कारण उसमें कुछ काइनेटिक एनर्जी है, तो वो एनर्जी लाइट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है with the use of this phosphor material. तो वहाँ पे जहाँ पे इलेक्ट्रॉन बीम स्ट्राइक करता है वहाँ पे एक ब्राइट स्पॉट बनता है और वही ब्राइट स्पॉट हमको किसमें दिखता है, as a luminous spot screen पर दिखता है, जो कि हमको C R, C R O के मॉनिटर में दिखाई देता है। तो इसी की फंक्शनिंग समझने वाले हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉन बीम है यहाँ पे कैसे आता है, इसकी वेलोसिटी कैसे बनती है और ये लुमिनस स्पॉट कैसे क्रिएट हो रहा है। ठीक है, तो एक चीज़ तो मैंने आपको बता दी क्या कि फ्लोरोसेंट स्क्रीन। तो ये क्या है, फ्लोरोसेंट स्क्रीन है आपकी, जिसमें कोटिंग किसकी है, फॉस्फर की। ठीक है, फॉस्फर की कोटिंग है, जिसकी वजह से अगर उसमें इलेक्ट्रॉन बीम पड़ता है तो वो क्या करता है, लुमिनस स्पॉट क्रिएट कर देता है। ठीक है, अब ये जो इलेक्ट्रॉन बीम है ये ओरिजिनेट कहाँ से हुई, कहाँ से निकली? तो हम यहाँ पे एक हीटर रखते हैं, हीटर, और एक कैथोड होता है। एक कैथोड मटेरियल लेते हैं और एक हीटर लेते हैं। तो हीटर क्या करता है, टेम्परेचर बढ़ाने का काम करता है, और जो कैथोड होता है उसके ऊपर में, उसके बाहरी सतह पर, आउटर सरफेस में बेरियम या स्ट्रॉन्शियम ऑक्साइड की कोटिंग होती है। किसकी कोटिंग होती है? बेरियम या स्ट्रॉन्शियम ऑक्साइड की कोटिंग होती है, जो कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स देते हैं, मतलब कि बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एमिट करते हैं अपने में से। ठीक है, तो कैथोड का काम क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एमिट करना, और जो उसके ऊपर कोटिंग लगी है उसका काम क्या है? बेरियम ऑक्साइड या बोले स्ट्रॉन्शियम ऑक्साइड, इसका काम है कि कम टेम्परेचर पर भी ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैथोड से एमिट करवाना। अब जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उनकी एनर्जी क्या होगी, उनकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी बहुत कम होगी, उनकी वेलोसिटी क्या होगी, बहुत ही कम होगी। तो जैसे ही हम कैथोड के आगे बढ़ते हैं, ठीक है, यहाँ पे एक और फंक्शन मैं अभी नहीं डिस्कस करूँगा, ये कंट्रोल ग्रिड भी है, लेकिन अभी हम आगे बात कर लेते हैं। अब ये जो एमिट हुए हैं इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलते हैं, यहाँ से निकलने के बाद यहाँ पर इलेक्ट्रॉन बीम जो बना हुआ है, ये इलेक्ट्रॉन बीम किससे होकर जाता है, कुछ यहाँ पे एनोड्स बने होते हैं। ठीक है, यहाँ पर कुछ एनोड पहले से होते हैं, एनोड की असेंबली होती है। ठीक है, तो ये जो एनोड की असेंबली है, ये एनोड की असेंबली क्या करती है, जो स्पीड है इलेक्ट्रॉन बीम की उसको एकदम से बढ़ा देते हैं, एक्सेलरेट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि जो एनोड होते हैं यहाँ पे एक्सेलरेटिंग एनोड्स, उनका जो पोटेंशियल होता है वो पॉजिटिव होता है और कुछ ज़्यादा होता है। तो वो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन जो होता है निगेटिव है टोटली, तो क्या करेगा वो उसको खींचेगा अपनी तरफ, ठीक है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन बीम की स्पीड बढ़ जाती है। अब जो इलेक्ट्रॉन बीम की स्पीड बढ़ेगी तो स्कैटर भी होंगे इधर उधर, मतलब एक बीम से थोड़ा सा हटने की कोशिश करेंगे दूर दूर। तो क्या होता है, वहाँ पे एक हम फोकसिंग एनोड भी यूज़ करते हैं, जो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को फोकस करता है एक ही बीम में।
और उसके बाद फिर से उसको एक्सेलरेट कर दिया जाता है। तो इस तरह से तीन होता है। मैं आपको इलेक्ट्रॉन गन दिखा देता हूँ। ये हमारा इलेक्ट्रॉन गन है, ये हीटर कॉइल वगैरह है इसमें, ठीक है। और यहाँ पे कैथोड है, कैथोड से एमिट होगा, एमिट होने के बाद इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, प्री एक्सेलरेटिंग एनोड में चला जाएगा, उसके बाद फोकसिंग एनोड में जाएगा, उसके बाद फिर आपका अगेन एक्सेलरेटिंग एनोड में जाएगा। अब ये जो इलेक्ट्रॉन गन है, इसका जो मेन काम है आपका, सबसे मेन काम, काम है वो क्या है कि इलेक्ट्रॉन बीम एमिट करवाना कैथोड से, और एमिट करवाने के बाद इलेक्ट्रॉन बीम की जो वेलोसिटी है, उसकी जो काइनेटिक एनर्जी है, उसको बढ़ा देना। तो वो जब बढ़ती है और क्या करता है काम कि उसको फोकस भी करता है, मतलब उसको शार्प कर देता है। एक ही लाइन में वो बीम आनी चाहिए, इसलिए उसको शार्पनिंग का जो काम है उसके बीम का, वो भी इलेक्ट्रॉन गन करता है। तो इलेक्ट्रॉन गन क्या करता है, प्रोवाइड करता है या प्रोड्यूस करता है high velocity sharp electron beam, high velocity sharp electron beam, ठीक है। ये क्रिएट करने का काम हमारा इलेक्ट्रॉन गन असेंबली करता है, जिसमें कि इम्पॉर्टेंट कंट्रोल ग्रिड का काम है, कैथोड का काम है, और ये तीन एनोड का नाम है। दो एक्सेलरेटिंग एनोड सेम पोटेंशियल पर होते हैं और फोकसिंग एनोड उससे थोड़ा कम पोटेंशियल पर होता है, ताकि वो सभी इलेक्ट्रॉन्स को फोकस कर सके, ठीक है। इस तरीके से इलेक्ट्रॉन गन असेंबली का काम है। अब हमने यहाँ पे एक ये पॉइंट डिस्कस कर लिया और ये दूसरा कर लिया। तीसरा ग्लास एनवलप। ये जितना भी चीज़ें हैं, ये पूरी चीज़ें, ये क्या होती हैं, एक ग्लास एनवलप में बंद होती हैं, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन बीम का जो मूवमेंट है वो डिस्टर्ब ना हो। इसके लिए इसको पूरे ग्लास के एनवलप से पैक कर दिया जाता है। फिर एक बेस होता है इसमें जो कि कनेक्शंस के लिए बनाया जाता है, ठीक है। बहुत सारे कनेक्शंस यहाँ बेस से दिए जाते हैं। मैं आपको डायग्राम में भी बेस दिखा देता हूँ। ये देखो, ये भी बेस है यहाँ पे थर्टीन नंबर कनेक्शन के लिए होता है, ठीक है। एक और है हमारे पास, ये भी हमारा बेस है, ठीक है, जहाँ से हम कनेक्शंस प्रोवाइड करते हैं अदर पार्ट्स ऑफ सीआरटी को, ठीक है। इसके बाद हमारा जो लास्ट पार्ट है सीआरटी का, वो है डिफ्लेक्शन प्लेट असेंबली। तो सीआरटी में कैथोड रे ट्यूब है, एक्चुअल में जो टॉपिक में ऑसिलोस्कोप लिख गया है ये ट्यूब है, ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना आप लोग। अभी हम ट्यूब की बात कर रहे हैं। तो जो सीआरटी में डिफ्लेक्शन प्लेट असेंबली होती है उसमें दो पेयर होते हैं, दो पेयर होते हैं डिफ्लेक्शन के लिए, ठीक है। एक होता है हॉरिजॉन्टली माउंटेड और एक होता है वर्टिकली माउंटेड। लेकिन हॉरिजॉन्टली माउंटेड होता है उसको मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरीके से होगा।
ये देखिए यहाँ पे है हॉरिजॉन्टली माउंटेड कौन है इसमें से, ये वाला है कि ये वाला, बताओ। हॉरिजॉन्टली माउंटेड का मतलब कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस के पैरेलल में जो माउंट है वो हॉरिजॉन्टल माउंटेड है, और वर्टिकल एक्सिस के पैरेलल में जो माउंट है वो वर्टिकली माउंटेड हुआ। तो ये जो है ये क्या है, वर्टिकली माउंटेड है, और ये प्लेट जो है ये हॉरिजॉन्टली माउंटेड है। तो अब हमको ये देखना है कि इसके बीच से जो ब्लैक कलर का ये जो दिख रहा है ये बीम है, इलेक्ट्रॉन बीम। जब इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ पर आता है तो हॉरिजॉन्टल माउंटेड जो बीम प्लेट्स हैं, हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टली माउंटेड जो डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स हैं वो कैसा डिफ्लेक्शन देंगी बताइए। देखो इधर फ्लेयर है ना, इसमें प्लेट में फ्लेयर बना हुआ है, किस तरफ बना हुआ है, ये कैसा डिफ्लेक्शन देंगी, अप दे सकती है और डाउन दे सकती है, मतलब किस डायरेक्शन में दे रही है, वर्टिकल डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन देती हैं। कौन दे रही है वर्टिकल डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन? वर्टिकल डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन देती है हॉरिजॉन्टली माउंटेड डिफ्लेक्शन प्लेट्स। तो जो हमारी हॉरिजॉन्टली माउंटेड डिफ्लेक्शन प्लेट्स हैं वो वर्टिकल डायरेक्शन में क्या देती हैं, अपना डिफ्लेक्शन देती हैं, इसलिए उनको क्या कहते हैं हम, वर्टिकली या वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट्स। क्या बोलेंगे उसको, वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट्स। अब नज़र डालिए इन प्लेट्स पर, ठीक है, ये जो प्लेट्स हैं ये कैसे माउंटेड है, हॉरिजॉन्टली माउंटेड है। कैसे माउंटेड है, सॉरी वर्टिकली माउंटेड है, वर्टिकल प्लेन में माउंटेड है उसके पैरेलल, तो वर्टिकली माउंटेड प्लेट्स हैं। लेकिन लेकिन ये किस तरीके का डिफ्लेक्शन देंगी, ये देंगी लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट, तो इस तरीके का डिफ्लेक्शन ये देंगी, ठीक है। तो जो प्लेट जैसा डिफ्लेक्शन देगी उसका नाम वैसे रखा गया है, जैसा वो माउंट हुआ है वैसा नहीं रखा गया। कई बार कंफ्यूजन हो जाता है सबको, तो इसीलिए मैं क्लियर कर रहा हूँ कि जो डिफ्लेक्शन प्लेट्स हैं, ठीक है, उनका जो नाम दिया गया है हॉरिजॉन्टल और vertical, that is because of their work, their functionality of deflection, उनके डिफ्लेक्शन के तरीके के कारण उनका वो नाम दिया गया है। तो यहाँ पर जो वर्टिकली माउंटेड प्लेट्स हैं, पेयर ऑफ प्लेट हैं, ये कैसा डिफ्लेक्शन देंगी, हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन, इसलिए ये क्या हुई, हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट्स हुई। और ये जो कि वर्टिकली माउंटेड है ये क्या हुआ, सॉरी जो कि हॉरिजॉन्टली माउंटेड है ये क्या बताएंगी हमको, वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट्स। तो ये हो गई हमारी वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट और ये हो गई हमारी हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट। तो जब इलेक्ट्रॉन बीम जिसकी वेलोसिटी बहुत हाई है वो यहाँ पर से एंटर करता है तो उसको vertical deflection plate vertical direction में डिफ्लेक्ट करती है और horizontal deflection plate horizontal direction में डिफ्लेक्ट करती है। और उसके बाद ये जो बीम है ये जाता है हमारे फ्लोरोसेंट स्क्रीन पर, और फ्लोरोसेंट स्क्रीन पर जैसे ही वो बीम पड़ता है तो उस स्क्रीन पर एक लुमिनस स्पॉट क्रिएट होता है। वो लुमिनस स्पॉट इसलिए क्रिएट होता है क्योंकि स्क्रीन पर फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग होती है और फॉस्फर पर जब काइनेटिक एनर्जी के साथ इलेक्ट्रॉन बीम बॉम्बार्ड करती है तो उस एनर्जी को फॉस्फर मटेरियल एक ब्राइट स्पॉट में, मतलब लाइट एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इस तरीके से एक और रिस्क यहाँ पे दिखता है कि जब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ पे टकराएंगे, ठीक है, तो उसके बाद सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन भी बनेंगे जो इधर उधर निकलेंगे, स्क्रीन के बाहर या अंदर की तरफ से इस तरीके से निकलेंगे, स्कैटर होंगे। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं उसके कारण क्या हो जाएगा, यहाँ इस वाले स्पेस में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन के नंबर्स बढ़ जाएंगे। तो उन इलेक्ट्रॉन्स को एब्जॉर्ब करने के लिए हम क्या लगाते हैं, aqueous of graphite, aqueous of graphite का यूज़ करते हैं, जिसको हम कहते हैं एक्वाडेक कोटिंग। एक्वाडेक कोटिंग इसीलिए यूज़ की जाती है ताकि वो एक्सेसिव सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स को, जो कि बीम में नहीं है, बीम यहाँ पर टकराई उसके बाद वो इलेक्ट्रॉन स्कैटर हो जाते हैं इधर उधर, तो वो जो इलेक्ट्रॉन के नंबर्स हैं जो स्कैटर हो रहे हैं स्क्रीन पर पड़ने के बाद में, उनको एब्जॉर्ब करने का काम कौन करता है, एक्वाडेक कोटिंग। ये होता है एक्वस ऑफ ग्रेफाइट। तो इस तरीके से मैंने आपको सीआरटी को अच्छे से समझा दिया है। यहाँ पे एक डायग्राम भी है, इसके थ्रू भी आप इसको समझ सकते हो। देखिए यहाँ पे कॉइल्स बनी हुई हैं, ये डिफ्लेक्टिंग प्लेट को ही हम क्या बोलेंगे, ये डिफ्लेक्टिंग प्लेट एक्चुअल में होती है कॉइल्स। तो कॉइल को हम देते हैं वोल्टेज और उस वोल्टेज के कारण ही हमारा बीम डिफ्लेक्ट होता है। तो ये जो बनी हुई है कॉइल्स, चार कॉइल्स हैं यहाँ पे, मैंने मार्क कर दिया है। ये ही पेयर ऑफ प्लेट्स हैं, डिफ्लेक्शन प्लेट्स हैं, ठीक है, horizontal and vertical deflection plates. तो मैंने आपको प्रैक्टिकल भी दिखाया और ऐसे समझा भी दिया। तो इस तरीके से जो सीआरटी है ये आपका क्लियर होता है, ठीक है। आप यूनिवर्सिटी एग्जाम में भी इसको नोट कर सकते हैं और एसएससी के लिए भी बहुत सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं। इसके बाद ये जो डायग्राम है इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, समझने में काम आएगा। ये डिफ्लेक्टिंग कॉइल्स बना रहे हैं, इसके चार यहाँ पे होंगे, दो दिख रहा है, दो पीछे की तरफ होगा।
ये एनोड्स हैं जो कि एक्सेलरेट करते हैं। ये आपका कंट्रोल ग्रिड है, कैथोड है, इलेक्ट्रॉन गन है जहाँ से हमारा इलेक्ट्रॉन बीम एमिट होता है। And this one is screen, that is our CRT screen, जहाँ पे हमको लुमिनस स्पॉट दिखाई देता है। तो इस तरीके से जो सीआरटी है उसके जो पार्ट्स थे, electron gun assembly, fluorescent screen and deflect deflection plates, horizontal and vertical, glass envelope and base, all five parts are defined now. अब हम थोड़ा सा CRO देख लेते हैं। ऐसा दिखता है भाई CRO, सबको पता होगा, देखे होंगे आप लोग। इसमें बहुत सारे ये कंट्रोल्स बने हुए हैं, ठीक है। तो ये जो मॉनिटर है यही सिर्फ क्या है आपका सीआरटी, लेकिन इसकी जो कंट्रोलिंग सर्किटरी है ये इधर पे, ये पूरा इसको क्या करने का काम करती है, कंट्रोल करने का काम करती है। ये है, इसको पूरा अगर कंबाइन कर दें सीआरटी और ये कंट्रोलिंग सर्किटरी को, जिसमें बहुत सारी दूसरी फंक्शनैलिटी है, तो पूरा मिला के हमारा क्या बन जाएगा, CRO. क्या बनेगा, CRO. तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, बहुत सारे लीड होते हैं, पोटेंशियोमीटर टाइप रेगुलेटर्स होते हैं, जिनकी वजह से हम सिग्नल्स को, वेव फॉर्म्स को एनालाइज करने में हमको हेल्प मिलती है। इसके बाद हम देख लेते हैं इसका स्कीमेटिक ब्लॉक डायग्राम। तो ये तो आपको पता है, ये जो बीच वाला सेंटर में है जो क्या है, सीआरटी है, ठीक है। और सीआरटी में लुमिनस स्पॉट पढ़ चुके हैं, फॉस्फर स्क्रीन देख लिए, electron beam, horizontal deflection plate कैसे माउंट है, देखो वर्टिकली माउंट है, और vertical deflection plate horizontal mount है। अब इसके बाद हमको समझना है कि CRO में जो बाकी चीज़ें हैं, जैसे वर्टिकल एम्पलीफायर, डिले लाइन है ना, high voltage low voltage supply, फिर ट्रिगर सर्किट है, टाइम बेस्ड जनरेटर है, हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर है, इन सब का काम क्या है, है ना, ये सब क्या काम करते हैं। तो इन सब को क्लब करके क्या बनाया है हमने, Cathode Ray Oscilloscope. बहुत ही सिंपल में समझाया है मैंने इसमें, बुक्स में आपको इतना सिंप्लिसिटी के साथ नहीं मिलेगा। अब देखिए CRO में जो सीआरटी था, इसमें देखिए इलेक्ट्रॉन गन से तो आपका इलेक्ट्रॉन बीम बन जाएगा, ठीक है, एमिट हो जाएगा इलेक्ट्रॉन बीम और वो चला जाएगा। फिर ये दो पेयर ऑफ प्लेट से डिफ्लेक्ट होता है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिसको, जिस क्वांटिटी को हमको मेज़र करना है उसको कौन से प्लेट में सप्लाई करना है, और जिस क्वांटिटी को है ना मेज़र करना है उसको तो अपन क्या कर रहे हैं, किस प्लेट में सप्लाई करना है ये देखेंगे। और साथ में जो हमारा टाइम बेस है, ठीक है, जो टाइम बेस जनरेटर मैंने दिखाया था, जो एक रैंप वोल्टेज बना रहा था, रैंप वोल्टेज का वेव फॉर्म था, तो वो जो टाइम बेस है हमारा, वो टाइम बेस कैसे बनता है, वो कहाँ से आता है। तो देखिए ये जो दो डिफ्लेक्शन प्लेट्स हैं, एक वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट और एक है हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट्स। तो इसमें जो वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट है और जो हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट है तो उसमें से जो हॉरिजॉन्टल है प्लेट है, हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन है, इसमें हम लोग टाइम बेस्ड सर्किट देते हैं। टाइम बेस्ड सर्किट या टाइम बेस्ड जनरेटर से जो सिग्नल बनता है उसको देते हैं। मतलब कि इसमें एक फिक्स्ड वोल्टेज दिया जाता है और वही वोल्टेज के कारण, इसी वोल्टेज के कारण हमारा जो स्क्रीन में ये यहाँ पे सेंटर में एक जो लाइन बनती है टाइम लाइन, जो कि left to right continuously move होती रहती है, left to right continuously move होती रहती है, पीरियोडिक होती है, मतलब आपको ल्यूमिनस स्पॉट चलता हुआ दिखेगा वहाँ पे। तो वो क्रिएट होता है आपके टाइम बेस्ड जनरेटर सर्किट से, जिसमें आर और सी होते हैं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। That is given by time based generator. वो सिग्नल आपको कहाँ से मिलेगा? टाइम बेस्ड जनरेटर से मिलेगा। और टाइम बेस्ड जनरेटर से वो सिग्नल मिलने के बाद उसको हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर के थ्रू उसको बढ़ाया जाता है, ताकि वो, है ना, यहाँ पे एक रेगुलेटर होगा, उसको आप कम ज़्यादा करके एम्पलीफायर की सेटिंग कर सकते हो। अगर आप उसको ज़्यादा रखोगे तो उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी और आपको बढ़ी हुई वैल्यू में दिखेगा, कम करोगे तो वैल्यू कम हो जाएगी। इस तरह से आपको जो मॉनिटर में ग्राफ मिलेगा वो कम वोल्टेज का मिलेगा। ठीक है, जैसे मैं आपको एक और डायग्राम लिया हुआ हूँ, उससे समझा देता हूँ किस तरीके से वो चेंज होता है। इस डायग्राम में देखिए, यहाँ पे देखिए चैनल टू ऑन दिखा रहा है, है ना, और इसमें वोल्टेज क्या दिखा रहा है, 200 वोल्ट। तो ये जो 200 वोल्ट है ये क्या है आपका, जो हम इनपुट वोल्टेज देंगे वो है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए ये जो दिखा रहा है 5 मिली सेकेंड, ये, ये जो डब्बे बने हुए हैं ना, ये सब डब्बे, तो इसमें मान लो ये एक डब्बा मैं ले लेता हूँ, तो इस डब्बे का जो ये चौड़ाई है, ठीक है, इसकी बात कर रहा है, ये 5 मिली सेकेंड टाइम का बता रहा है एक डब्बे का, ठीक है, पर डिवीज़न। और ये जो हाइट है ये वाली, ये 200 वोल्ट को बता रही है। कितने को बता रही है? 200 वोल्ट का। तो मुझे लगता है ये 230 वोल्ट या कुछ वैसा इसका है सप्लाई, जो ये वेव फॉर्म है, ठीक है। तो मैं, मेरा कहने का मतलब ये था कि जो स्क्रीन में जो दिखता है, जो ये वर्टिकल दिख रहा है ये वाला सेक्शन, ये आपका क्या है, ये वोल्टेज है, ठीक है, और ये इनपुट वोल्टेज है एक्चुअल में। और ये जो हॉरिजॉन्टल में दिख रहा है आपको, ये जो इसका विड्थ है वो क्या बता रहा है आपको, टाइम का बता रहा है। इसको ना एक्चुअल में एक्स वाई प्लॉटर भी बोलते हैं। तो ये जो है ये वाई एक्सिस हो गया हमारा, और ये वाला हो गया एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस आपका टाइम को डिफाइन करता है और वाई एक्सिस एम्पलीट्यूड को डिफाइन करता है।
तो मैं आपको CRO के बारे में बता रहा था। तो जो CRO होता है उसमें दो मेन प्लेट्स होती हैं, एक होती है वर्टिकल डिफ्लेक्शन और एक होती है हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन। तो हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन में एक्स एक्सिस वाला वोल्टेज कंपोनेंट देते हैं जो कि टाइम बेस्ड जनरेटर के द्वारा जनरेट किया जाता है, और इसी टाइम बेस्ड जनरेटर को ही हम क्या बोलते हैं, स्वीप जनरेटर। ये टाइम वाला एक्सिस का जो लुमिनस स्पॉट बनता है वो क्रिएट करता है टाइम बेस्ड जनरेटर, इसी को स्वीप जनरेटर भी कहते हैं। ये चार टाइप के भी होते हैं, उसके बारे में डिटेल में अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि हमारा वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। उसको अलग से हम डील करेंगे, आप कमेंट में दीजिएगा, आपको और अच्छे से डिटेल्ड में चाहिए तो उस टॉपिक का अलग से एक वीडियो बना देंगे जनरेटर्स के ऊपर, ठीक है। अभी हम कंटिन्यू रखते हैं। अब हमने क्या किया, हॉरिजॉन्टल प्लेट को सप्लाई दे दी हमने स्वीप जनरेटर से, ठीक है, जो कि एक्स एक्सिस को प्लॉट करेगा सीआरटी के मॉनिटर में। अब जिस सिग्नल को मेज़र करना है, जिस वोल्टेज सिग्नल को हमको क्या करना है, मेज़र करना है, उसको हम दे देते हैं किसमें, वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट में। तो ये क्या करेगा, वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट क्या करेगा, वर्टिकली डिफ्लेक्ट करेगा। वर्टिकल डिफ्लेक्ट करेगा मतलब अप जाएगा या तो डाउन जाएगा, दो कंडीशन हो सकती है। तो इस तरीके से एम्पलीट्यूड को बता रहा था, अभी जो स्क्रीन मैंने दिखाया था उसमें क्या बता रहा था, ऊपर और नीचे क्या है आपका एम्पलीट्यूड बताता है। तो वही क्या है, किसका मेजरमेंट है, वो इनपुट सिग्नल का मेजरमेंट है। और ये जो है हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन है, ये आपके जो टाइम एक्सिस है उसको डेवलप करता है, उसको बनाता है, उसको प्रोड्यूस करता है। लेकिन जो इनपुट सिग्नल हम लेते हैं उसको हम ऐसे प्रोब्स के थ्रू लेते हैं और उसकी वैल्यू बहुत कम होती है, ठीक है। ये जो स्वीप जनरेटर है इसके कंपैरिजन में इसकी वैल्यू बहुत कम होती है। उसके लिए क्या करना पड़ता है कि इसको एक वर्टिकल एम्पलीफायर से गुजारते हैं। तो वर्टिकल एम्पलीफायर क्या करता है, उसकी वैल्यू को बढ़ा देता है और उसके बाद एक डिले लाइन का भी इसमें ऑप्शन होता है। एक्चुअल में होता क्या है कि हम उस, उसी इनपुट वोल्टेज को यहाँ पे सिंक्रोनाइज करके इस मॉनिटर पर दिखा सकते हैं, सीआरटी के मॉनिटर पर, जिसका फ्रीक्वेंसी मैच करता हूँ, है ना। जैसे इनपुट सिग्नल है उसकी फ्रीक्वेंसी कुछ अलग है और यहाँ पे टाइम बेस्ड जनरेटर में जनरेट कर रहे हैं उसकी फ्रीक्वेंसी अलग है, तो उस तरीके से काम नहीं हो पाता है ना। वो जो प्लॉटिंग होगी फिर वो रैंडम होगी, मॉनिटर में जो हमारा लुमिनस स्पॉट बन रहा है वो कहीं भी भागेगा। तो उसको हमको कंट्रोल में रखने के लिए, उसको सिस्टमेटिक वे पे रिप्रेजेंट करने के लिए जो इनकमिंग वोल्टेज है उसकी फ्रीक्वेंसी और जो स्वीप जनरेटर की फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, जो यहाँ से सिग्नल जनरेट होगा उसकी फ्रीक्वेंसी, दोनों की जो फ्रीक्वेंसी है वो सेम होनी चाहिए। वो दोनों की सेम होगी तभी हमको प्रॉपर डिफ्लेक्शन मिलेगा और मॉनिटर पर लुमिनस स्पॉट मिलेगा।
तो उस फ्रीक्वेंसी को सेम करने के लिए हम यहाँ पे डिले लाइन का यूज़ करते हैं। मान लो अगर इनपुट सिग्नल में कुछ क्या है वो एडवांस है तो उसको क्या कर सकते हैं हम डिले कर सकते हैं, और वहीं से उसी पॉइंट से हम लोग एक और यहाँ ले लेते हैं ट्रिगर सर्किट। तो इससे क्या करते हैं हम, जो टाइम बेस्ड जनरेटर है, ठीक है, तो ये जनरेटर क्या करेगा, सिग्नल जनरेट करेगा। तो जनरेट करने के लिए उसको ट्रिगरिंग सर्किट से कनेक्ट कर देते हैं। तो ट्रिगरिंग सर्किट को पता चल जाता है कि इनपुट की फ्रीक्वेंसी क्या है इस इस वायर से। तो क्या करेगा ट्रिगर सर्किट, उसी तरीके से ट्रिगर करेगा कि वैसी ही फ्रीक्वेंसी जनरेट हो जैसा कि इनपुट सिग्नल की है। तो इस तरीके से क्या हो जाता है कि सिंक्रोनाइजेशन हो जाता है, जो वोल्टेज हम वर्टिकल डिफ्लेक्शन में अप्लाई कर रहे हैं और जो वोल्टेज हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट में अप्लाई कर रहे हैं। इसकी वजह से जो लुमिनस स्पॉट है ना वो बहुत अच्छा मिलता है हमको। तो मेनली यही पूरा काम था इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट था। इसके अलावा भी कुछ कंट्रोल्स होते हैं, लाइक इंटेंसिटी का कंट्रोल करना है, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा, इसमें पूरा डिफाइंड है, ठीक है। ये ए बी सी डी करके इसमें बताया है बहुत सारा, लेकिन मैं आपको मेन मेन बताऊंगा क्या क्या है। देखो सबसे पहले तो इंटेंसिटी है और फोकस है, ठीक है। तो जो फोकसिंग एनोड होता है आपका इलेक्ट्रॉन गन में, तो फोकसिंग एनोड को अगर हम एडजस्ट करेंगे तो उसका फोकस एडजस्ट हो जाता है, पोटेंशियोमेट्रिक टाइप का होता है, जिससे फोकसिंग एनोड का जो वोल्टेज होता है उस वोल्टेज को हम कंट्रोल करते हैं, जिससे कि इलेक्ट्रॉन बीम भी उसका जो फोकस है उस कंट्रोल होता है। इंटेंसिटी कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, जो इलेक्ट्रॉन गन होता है उसका जो कंट्रोल ग्रिड होता है, इलेक्ट्रॉन गन के कंट्रोल ग्रिड का जो एमिट कर रहा है इलेक्ट्रॉन है ना, जितना ज़्यादा स्पीड होगा इलेक्ट्रॉन का उतनी ज़्यादा उसकी इंटेंसिटी होगी, क्योंकि उतना ही ज़्यादा एनर्जी वो स्क्रीन पर मारेगा, स्क्रीन को देगा, है ना, जिससे फॉस्फर जो है उतना ही ज़्यादा लाइट एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, तो इंटेंसिटी आपकी बढ़ जाएगी। तो इंटेंसिटी को कंट्रोल करने के लिए इलेक्ट्रॉन बीम की वेलोसिटी को कंट्रोल किया जाता है, that is done by the accelerating anodes and use of control grid, because number of electron plays an important role in this kind of functionality of CRO. और इसमें जो इम्पोर्टेंट है ये है सेंसिटिविटी, है ना। एक्चुअली सेंसिटिविटी बोल सकते हैं या फिर अलग-अलग सिग्नल के लिए दिया हुआ है, है ना। We x position और वाई पोजीशन के लिए अलग-अलग है। यहाँ पे वर्टिकल का ही दिया हुआ है, दोनों दो दिया हुआ है यहाँ पे, चैनल वन चैनल टू। फिर हॉरिजॉन्टल के लिए दिया हुआ है और ट्रिगर सर्किट के लिए भी यहाँ पे कंडीशंस ये सारी दी हुई हैं। यहाँ पे अपन जिसको मेज़र करना है, एक्सटर्नल जो ट्रिगर लेना है उसके लिए दिया हुआ है ये पॉइंट, इसमें लीड लगाएंगे एक्सटर्नल का, और यहाँ पे दो सिग्नल जिनको हमको मैच करना है, मेज़र करना है वो है। तो आप इसमें दो सिग्नल भी देख सकते हैं एक साथ, या फिर अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग सिग्नल को देख सकते हैं।
ठीक है, जैसे दो सिग्नल के बीच हमको फेज डिफरेंस निकालना है तो भी तब क्या करेंगे, दोनों में सिग्नल देंगे, और किसी एक का ही अपने को काम है फ्रीक्वेंसी बस कैलकुलेट करना है या वोल्टेज और करंट का मेजरमेंट करना है तो उसका वेवफॉर्म निकालना है तो सिर्फ एक में देंगे। ठीक है, फिर यहाँ पे इसके जो स्केल है, जैसे ये टाइम बेस है, इसका टाइम बेस हमको यहाँ शिफ्ट करना है ऊपर, तो हम लोग क्या करते हैं, सिंपली एक डीसी वोल्टेज ऐड कर देते हैं, तो उसका भी बटन दिया हुआ है यहाँ पे, उससे भी हम लोग ऊपर नीचे सरका सकते हैं। और वोल्ट पर डिवीज़न है, मतलब कि एक डिवीज़न का वोल्टेज कितना होगा, आप वन वोल्ट भी रखते हो और सौ वोल्ट भी रख सकते हो, तो उसको वेरी करने के लिए ये पोटेंशियोमेट्रिक रेगुलेटर दिया हुआ है। फिर टाइम का, ये जो टाइम है पाँच मिली सेकेंड होता है, बताया था एक एक खाना जो पाँच मिली सेकेंड होता है टाइम का, तो इसको भी आप वेरी कर सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो इस कंट्रोल से। तो ज़्यादा अच्छे से तो इसमें क्लियर नहीं हुआ होगा, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल कोई CRO देखें तो मैं चाहूँगा कि इस तरीके के जो नॉब्स हैं इनको पूरा अच्छे से आप ध्यान दो। मैं अभी एक लिया हुआ हूँ यहाँ पे, उसको मैं थोड़ा सा आपको अच्छे से दिखा देता हूँ जिससे आपको थोड़ा और क्लैरिटी मिल जाए। देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे दिया हुआ है ए सी डी सी ग्राउंड, फिर यहाँ पे दूसरा दिया हुआ है ए सी डी सी ग्राउंड, यहाँ पे टेस्ट सिग्नल अप्लाई करने के लिए दिया हुआ है, है ना, जहाँ पे आप लगा सकते हो ग्राउंड का और टेस्ट सिग्नल करने का। ये एक सर्किट है जिसका हमको मेज़र करना है, वेव फॉर्म देखना है, ठीक है। क्लॉक जनरेटर है शायद, तो क्लॉक दिखा रहा है वो, है ना। फिर यहाँ पे पावर का है, फिर वर्टिकल पोजीशन अप डाउन करने का है कि ऊपर ले जाना है कि नीचे ले जाना है, ठीक है। फिर इंटेंसिटी कंट्रोल है, फोकस कंट्रोल है, ट्रिगर लेवल है, इस तरीके से होल्ड करना है, अगर रोकना है, जैसे मॉनिटर में ऐसा भगता रहेगा आपका वेव फॉर्म, तो उसको अगर आपको होल्ड करना है तो ये होल्ड वाला आप यूज़ कर सकते हैं, धीरे और फास्ट, मतलब जो यहाँ से सिग्नल्स जा रही हैं उसको आप फास्ट भी कर सकते हैं और स्लो भी कर सकते हैं। फिर वोल्ट पर डिवीज़न दूसरे चैनल का ये है, ठीक है। इसी तरीके से टाइम डिवीज़न के लिए यहाँ से दिया जा सकता है। जो डिले लाइन में आपको बताया था, डिले के लिए ये वाला यूज़ कर सकते हैं हम लोग, डिले देने के लिए, ठीक है। और एक्सटर्नल ट्रिगर सर्किट से अगर हमको सप्लाई देनी है, अगर हम इनपुट का ट्रिगर नहीं लेना चाहते, हम एक्सटर्नल कोई अलग फ्रिक्वेंसी पे देना चाहते हैं, तो वो भी हम यहाँ से दे सकते हैं। और ये पोजीशन का है, टाइम का पोजीशन है ना, सरकाना है लेफ्ट राइट तो उसके लिए है। इस तरीके से इस वीडियो लेक्चर में हमने सीआरटी और CRO के बेसिक कंस्ट्रक्शन को देखा, थोड़ी सी वर्किंग और उसकी जो अलग अलग कंपोनेंट्स होते हैं उसके फंक्शनैलिटी को एक बहुत आसान तरीके से देखा है। यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम के लिए बहुत अच्छे से आप नोट्स बना सकते हो इस वीडियो को प्रेफर करके, और आपको बहुत अच्छे से समझ भी आया होगा। मैं चाहूँगा कि आप कमेंट में मुझे बताएं, ठीक है, कि आपको वीडियो कैसा लगा, लाइक ज़रूर कर दें। और अगर आपकी आने वाले टाइम पे और कोई डिमांड है कि आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट कर दीजिए। गूगल फॉर्म भी सर्कुलेट किया गया है, उस गूगल फॉर्म में भी आप जा कर के अपना जो रिस्पॉन्स है वो दे सकते हैं। इस तरीके से आगे आने वाले वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा इसके न्यूमेरिकल के बारे में, किस टाइप से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस इस टॉपिक पर पूछे जाते हैं और मेज़रमेंट कैसे किया जाता है फेज़ का, फ्रीक्वेंसी का, और आपके जो दो अगर वेव फॉर्म लिया हुआ है तो उनके बीच फेज़ डिफरेंस कैसे निकालेंगे, फेज़ एंगल डिफरेंस, तो वो सब मैं इसके बाद वाले वीडियो में कवर करूंगा। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि उस वीडियो की भी नोटिफिकेशन आपको मिलनी चाहिए, तभी ये टॉपिक पूरा आपका कंप्लीट हो पाएगा। Thank you.